हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज बनाया है नाश्ते में पराठा और आलू भुजिया और बैंगन की सब्ज़ी। तो आप लोग भी आ जाइए नाश्ता करने के लिए और मैं यहाँ पर बना रही हूँ किचन में पराठा। और अभी का टाइम जो है लगभग साढ़े नौ से दस के बीच में हो रहा है। और मैं ये बना रही हूँ यहाँ पर गर्मा गर्म पराठा और मैं बना के सबको नाश्ता भी साथ साथ में कराते जा रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर फूले फूले पराठे बन रहे हैं। आप लोग भी आ जाइए जल्दी से और हमारे साथ आप लोग भी नाश्ता कर लीजिए। तो अभी सारा चीज़ बन चुका है और सारा खाना वैसे मैंने बना लिया है, बस मैं अभी लास्ट में पराठा मैं बना रही हूँ क्योंकि इसको जो है गर्मा गर्म ही खाने में अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पर दाल, चावल और आलू भुजिया और बैंगन की सब्ज़ी बना लिया है और लास्ट में ये बन रहा है पराठा और पराठा में मैं यहाँ बीच में तेल लगा लगा के मैं बनाते जा रही हूँ क्योंकि इसको तेल लगा दीजिए तो इसमें तेल या घी मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ। तो अच्छा सा ये परत बन जाता है और ये वाला पराठा काफ़ी पसंद आता है घर में सभी को। तो इसीलिए मैं ऐसे बना रही हूँ और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आ जाती है ऐसे वाले पराठा। और इसको मैं जब पराठा जब सेक जाता है ना तो इसको गैस के फ्लेम को लो करके ना इसको अच्छे से सेक लीजिए। तो ये वाला पराठा थोड़ा सा ये क्रिस्प आ जाता है इसमें तो ये वाला पराठा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पर बना बना करके और डायरेक्ट परोसती जा रही हूँ, क्योंकि इसको गर्मा गर्म ही खाने में अच्छा लगता है। और अब मैं खाना सारा तो हमारा वैसे बन चुका है, बस पराठा बाकी है, इसके बाद हमें बस नहाना है। और आज हमारे घर में आया है कुछ नई चीज़ तो मैं आपको दिखाऊंगी अभी वीडियो के लास्ट में। आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। और इस चीज़ का हमें कब से इंतज़ार था और काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत भी थी तो मैं आपको अभी दिखाऊंगी हमने क्या लिया है। और आजकल जो मौसम जो हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो रही है, किचन में तो बिल्कुल भी खड़ा नहीं हुआ जाता है, इतनी गर्मी होती है, ख़ास करके रोटी वगैरह बनाओ, पराठे वगैरह खड़े होने का जो काम होता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भरा होता है। लेकिन क्या कर सकते हैं, करना तो है ही। और मैं ये ऑयल जो है, ये रिफाइंड ऑयल वही वाला यूज कर रही हूँ। मैंने इसमें कुछ फ्राई किया था तो ये काफ़ी सारे ऑयल बच जाते हैं, तो इसमें हम इसको रीयूज ऐसे कर सकते हैं, जैसे कोई सब्ज़ी में या फिर पराठे वगैरह में इस तरीके से हम यूज कर सकते हैं इसको। तो वही वाला ऑयल मैं लेके यहाँ पर पराठा सेक रही हूँ।
और पराठा भी हमारा लगभग अब बनने वाला है। और ये तीनों लोग सारे बैठे हुए हैं नाश्ते के लिए। मतलब तीनों लोग खा रहे हैं और मैं इस पराठे सेक सेक कर परोसती जा रही हूँ। तो जो बच्चे हैं और इनके पापा है, सब ये खा रहे हैं और मैं यहाँ पर बना रही हूँ। और बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स गर्मी लग रही है, सच में काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रही है। किचन में तो बिल्कुल भी खड़ा नहीं हुआ जाता है और पता है इस टाइम लाइट भी कटा हुआ है, तो इसकी वजह से और ज़्यादा गर्मी लग रही है। और बाद में ये दाल मांगने लगे थे तो मैंने यहाँ पर दाल दे दिया है इनको। मैंने पहले पराठा और भुजिया और सब्ज़ी दे दिया था। मैंने सोचा पराठा के साथ तो दाल नहीं खाएँगे, लेकिन ये लास्ट में थोड़ा सा खाएँगे चावल, तो इसलिए मैंने पहले दाल दिया, दे दिया है और फिर थोड़ा सा चावल दे दूँगी फिर बाद में। तो यहाँ पर तो हमारा किचन का काम होता है ख़त्म। और ये देखिए हमने बैंगन की सब्ज़ी भी बनाई थी तो वो भी आपको दिखा देते हैं। और इसकी रेसिपी जो है उस चैनल पे अपलोड है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। लिंक मैं दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल में जो वीडियो है ना वो मैं हमारे दूसरे वाले चैनल पे अपलोड है। तो मैंने इसमें नहीं डाला है ये फुल रेसिपी इसका, क्योंकि वीडियो फिर काफ़ी ज़्यादा लंबे हो जाते हैं, तो फिर इसीलिए मैंने उस पर डाला है। जिसको देखने में जो इंटरेस्टेड हो तो वो देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारे बैंगन की सब्ज़ी भी काफ़ी अच्छी बनी थी और सबको पसंद आया था वैसे घर में ये सब्ज़ी, और बहुत ही बढ़िया लगता है। ये इस तरीके से मैंने बनाया था, काफ़ी अच्छा बना था। तो आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो जा कर के देख सकते हैं और इसको ट्राई भी कर सकते हैं, बहुत बढ़िया बनता है। तो कई बार क्या होता है ना कि हम डिफरेंट तरीके से बनाना चाहते हैं कोई भी सब्ज़ी, तो आप ये बैंगन के ये अलग तरीका है बनाने का, तो इसको आप बना सकते हैं। ये देखिए हमारा बैंगन का भी सब्ज़ी तैयार हो चुका है। और ये देखिए हमारे घर में क्या आया है और इसका अनबॉक्सिंग कर रही है हमारी बेटी। तो ये रात में ही वैसे आ गया था। तो ये है हमारा मिक्सर ग्राइंडर। वैसे ये रात में ही लेके आ गए थे, इसको मैंने रात भर तो वैसे छोड़ दिया और सुबह इसको सैनिटाइज़ किया गया। और फिर अभी इसको लगभग ये दस बजे का टाइम हो रहा है, दस ग्यारह के बीच में टाइम हो रहा है, तो अभी इसको खोल रहे हैं। तो हम देख लेते हैं, मैंने देखा भी नहीं कि किस तरीके का है, तो इसको खोल कर देख लेते हैं।
और इसकी मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी। हमारा मिक्सर ग्राइंडर जो है दो महीने से ख़राब पड़ा हुआ था और उसको हमने एक बार ठीक भी कराया था, लेकिन वो दोबारा से ख़राब हो गया। तो फिर हमने दोबारा उसको ठीक नहीं कराया। हमने सोचा कि फिर बार बार उसको ठीक कराने से अच्छा है कि फिर उसको नया ही ले लेंगे और वो काफ़ी ज़्यादा पुराना भी हो गया था वो पहले वाला। तो ये देखिए, ये वाला हमारा मिक्सर ग्राइंडर है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में। और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ रही थी काम करने में, क्योंकि मिक्सर का काम जो है लगभग रोज़ पड़ता ही रहता है, ना कुछ तो चटनी वगैरह, मसाले वगैरह पीसने में जो है ये ज़रूरत पड़ता ही। थोड़ा बहुत तो हम सिलबट्टे पर पीस लेते हैं, लेकिन ज़्यादा चीज़ें अगर पीसने हो तो फिर दिक्कत आ जाती है। तो इसलिए मिक्सर ग्राइंडर तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है लगभग हर घर में। तो दो महीने से हमने काफ़ी ज़्यादा दिक्कत झेला है इसके लिए, लेकिन ये फाइनली आ गया। तो ये देखिए, इसमें तीन जार दिया गया है, एक चटनी के लिए, एक मसाले के लिए, एक सेक वगैरह बनाने के लिए। हमने जो पहले वाला मिक्सर लिया था वो उसमें जूसर भी था, तो लेकिन हमने उसको ज़्यादा यूज नहीं किया, तो इस बार हमने ऐसे ही लिया है, क्योंकि वो जूसर वाला जो था वो ऐसे ही रखा रह गया काफ़ी दिनों तक। उसको हमने बहुत कम, लगभग समझ लीजिए इतने दिन में हमने दो चार बार ही यूज किए होंगे हमने, बहुत कम यूज करते हैं वो जूस वाला जो होता है। और इसीलिए हमने ये इस बार जो सिंपल वाला होता है वही हमने लिया है, ज़्यादा चीज़ें वाला हमने नहीं लिया। इसमें भी तीन जार है, तो ज़्यादा जो चीज़ें होती हैं बस चटनी मसाले यही पीसने का काम ज़्यादा होता है। और अब इसको हम देखेंगे, एक बार ट्राई करेंगे, चेक करेंगे किस कैसे है, इसको चेक भी करना है सही तरीके से ये चल रहा है कि नहीं। वैसे इसके दो साल की वारंटी है, लेकिन पहले इसको अभी एक बार इसको चेक कर लेना है, नहीं तो अगर इसमें कुछ गड़बड़ हुई तो फिर बाद में दिक्कत आ जाएगी। और यहाँ पर ये अच्छे से देख रही है, ढक्कन वक्कन लगा के अच्छे से चेक कर रही है। मैंने इसको बोला कि अच्छे से चेक करो, पूरे ढक्कन को लगा करके सही से लगता है कि नहीं, तो ये सारे जार में ढक्कन लगा लगा के चेक कर रही है और बता रही है कि सारे सबका ढक्कन सही है। और मैं ही यहाँ पर रिकॉर्डिंग भी कर रही हूँ और ये सारे चीज़ों को खोल खोल के देख रही है। तो देखने में तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और कलर इसका देख रहे हैं आप, वाइट और रेड है। और इसका जार का जो है स्टील वाला ये जार है और तीनों जार स्टील वाला ही है और ढक्कन इसका प्लास्टिक वाला है। तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मिक्सर। और देखते हैं ये वाला कितना ज़्यादा चलता है।
और मैंने खाना बनाने के बाद मैंने नहा लिया है और मैं अब यहाँ पर कर रही हूँ नाश्ता। तो आप लोग भी आ जाइए जल्दी से। और मैंने यहाँ पर लिया है पराठा और वही बैंगन की सब्ज़ी और आलू की भुजिया। तो आज के नाश्ते में यही है, पहले मैं अभी ये खा लूँगी और दोपहर में फिर मैं लंच कर लूँगी। जैसे हमने चावल दाल भी बनाया था, फिर मैं उसको दोपहर में खाऊँगी। अभी थोड़ा सा इतना ज़्यादा भूख नहीं है। हमने यहाँ पर लिया है एक पराठा और सब्ज़ी। तो आज का ब्लॉग फ्रेंड्स यहीं पर हम इसको एंड करते हैं। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा और ब्लॉग हो गया है काफ़ी ज़्यादा लंबा, तो इसलिए मैं आज यहीं पर एंड करती हूँ। और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय और अपना ख्याल रखिएगा।